लेक्चर नंबर एक सौ। अच्छा जी, पेज 351 निकालें। Page 351। Riyasat limited is a manufacturing company. Riyasat limited एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। विद इफेक्ट फ्रॉम यकम जुलाई 2022, यकम जुलाई 2022 को Riyasat limited is considering to change its tax year from normal to special. Riyasat अपना साल यकम जुलाई 20 से नॉर्मल से स्पेशल में चेंज करना चाह रहा है। अच्छा मुझे बताएं, यकम जुलाई 20 से पहले वाला जो इसका साल होगा वो शुरू कब हुआ होगा? पहले वाला यकम जुलाई 21 को, और ख़त्म कब हुआ होगा? 30 जून 22 को। और ये इसका कौन सा ईयर होगा? नॉर्मल। Riyasat is manufacturing company on यकम जुलाई बाईस आर एल is considering. इससे पहले फिर कौन सा यूज़ करा था? नॉर्मल। इससे पहले नॉर्मल यूज़ करा था। तो R L is considering to change its year from normal to special. तो अब यकम जुलाई 22 से इसने सोचा है कि मैं इकतीस दिसंबर ईयर एंड कर लिया करूं। तो मेरे ख्याल से अब यकम जुलाई 22 से इकतीस दिसंबर 22 तक इसका होगा ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। समझ आया? क्योंकि आप देख लेना यकम जुलाई 22 के बाद इकतीस दिसंबर आ रहे हैं, छः महीने, ये इसका कौन सा साल बन जाएगा? ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। और अब वो स्पेशल की तरफ मूव कर जाएगा जो यकम जनवरी तेईस से इकतीस बारह तेईस तक होगा। ये कौन सा साल होगा इसका? स्पेशल। और सिमिलरली यकम जनवरी चौबीस से इकतीस बारह चौबीस, अब ये इसका नॉर्मल, नॉर्मल नहीं, नॉर्मल नहीं, ये अब स्पेशल की तरफ मूव कर गया है। डन। अच्छा, अब आप मुझे बता दें कि कंपनीज ने, Riyasat is a manufacturing company, companies ने रिटर्न कैसे जमा करानी होती है, ये मैं आपसे बात करने लगा हूं सेक्शन 118 की। कंपनीज ने रिटर्न कब जमा करवानी होती है? अगर कंपनीज का ईयर एंड हो 30 जून तो 31 दिसंबर, और अगर कंपनीज का ईयर एंड हो, अगर कंपनीज का ईयर एंड जनवरी से जून में है तो सितंबर नहीं दिसंबर में आए, और अगर ईयर एंड जुलाई से दिसंबर है तो फिर ये कब आए? सितंबर में।
अच्छा जी, इसका मैंने आपको कुछ तरीके बताए थे। पहले मैं आपसे रिटर्न की तारीख पूछने लगा हूं। अच्छा, आप मुझे बताएं, filing of return for year ended 30 जून 22, 30 जून 22 के साल की रिटर्न कब जमा करवाऊं, ये वो सवाल पूछ रहे हैं। तो भाईजान 30 जून 22 तो नॉर्मल तरीके से 30 जून को एंड हो गया, तो 30 जून 22 के पास आएगा 31 दिसंबर 22। तो इसकी रिटर्न मैं कब जमा करवाऊंगा? 31 दिसंबर 22 को। डन। अच्छा, अब ट्रांजिशनल टैक्स ईयर कब एंड हो रहा है? 31/12/22। कब एंड हो रहा है? 31/12/22। अब आप मुझे देख के बताएं, अगर मेरा ईयर एंड 31/12/22 को एंड हो रहा है तो इसका मतलब है दिसंबर वालों को जल्दी बुलाना है। अब अगर मैं इधर लिखूं 31 दिसंबर 22, तो इधर बनेगा 30 जून 23, और इनको कब बुलाना है? 30 नौ 23 को समझ आ रहा है? कंपनीज जिनका ईयर एंड जनवरी से दिसंबर हो वो रिटर्न जमा कराते हैं 30 जून बाद वाले सितंबर में। तो क्लास में मैं आपको ये कहता होता था 31 दिसंबर के बाद कौन सा जून आ रहा है, आप कहते थे 30 जून 23, फिर आप कहते थे ये 30 नौ 23 को आ जाएं, और इसकी रिवीजन आपने की थी ये वाली डायग्राम्स फिल करके, शायद आपको भूली हो, लेकिन अब शायद बात याद आ गई हो। तो इनको कब बुलाना है बोलें? 30 सितंबर 23। तो ट्रांजिशनल टैक्स ईयर वाला कब आए रिटर्न जमा करवाने बोलें? 30 सितंबर 23। आखिरी वाला स्पेशल टैक्स ईयर छोड़ें, वो तो मैंने एक ही बनाना काफी था। अगला ईयर एंड हो रहा है मेरा 31/12/23 को। अगर मेरा ईयर एंड हो 31/12/23 को, तो 31/12/23 को मेरा ईयर एंड हो तो 30 जून कब आएगा? बोले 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 24, 6 महीने बाद, 30 जून 24। तो अब मुझे बता दें इसके बाद मैं क्योंकि दिसंबर ईयर एंड है तो पहले स्लॉट में फॉल कराऊं, तो मैंने कब आना है? 30 सितंबर 24। थोड़ी सी रिवीजन करेंगे जब बातें याद आ जाएंगी। 30 सितंबर 24। मेरा ये सवाल नहीं था क्योंकि ये तो मैं आपको करा चुका हुआ था। मेरा सवाल ये था, एज्यूम करें आरएल ने अपना साल नॉर्मल से स्पेशल पे बदल लिया और अपनी रिटर्न फाइल कर दी है as discussed in B one. B one असल में ये इसलिए है कि ये जब अटेम्प्ट आई थी तो 41 का ये बी सवाल था। As discussed in 1, identify the last date of amendment of assessment. Amendment of assessment कौन सा सेक्शन है? 122। लास्ट डेट का क्या मतलब है? सर्कमस्टांसेस पूछ रहे हैं या टाइम लिमिट? Time limit. तो अब वो कह रहे हैं लास्ट डेट बता दें अमेंडमेंट ऑफ असेसमेंट की। मैं आपको मजे की बात बताऊं, फारग करें सबको, बस आप टॉपो टॉप बारों बार निकलें। सवाल है उसका नॉर्मल टैक्स ईयर 30 जून 22 वाला का बताने, यानी इसका पूछ रहे स्काई ब्लू वाले का, और फर्स्ट स्पेशल टैक्स ईयर इसका पूछ रहे, दरमियान वाले का पूछा ही नहीं। आप सारी झंडी कराएं चीजों को, सिर्फ ये, ये फिगर सामने रखें। रिटर्न कब जमा करवाई? इकतीस बारह, इकतीस बारह बाईस को ये रिटर्न क्या बन गई? Assumed assessment order. Assumed assessment order के फाइनेंशियल ईयर का एंड सोचें 30 जून 23, इसके बाद आगे 5 साल गिने 24, 25, 26, 27, 28। तो इसने फर्स्ट अमेंडमेंट हो सकती है 30 जून 28 को सेक्शन 122 के 2 की रोशनी में। An assessment can be amended, an assessment can be within 5 years, within from the end of that financial year in which assumed order is issued. What is the year in which assumed order is issued? इकतीस बारह बाईस के बाद 30 जून 23, तो 30 जून 23 से आगे 5 साल गिने, 30 जून 28। अब 30 नौ 24 वाला आप खुद ही बता दें, 30 नौ 24 के बाद कौन सा साल एंड हो? तीस, तीस नौ चौबीस के बाद कोई ब्रेक लगाएं, 30 नौ 24 का पूछा है सिर्फ उसने, 30 नौ 24 के बाद कौन सा 30 जून आना है? अच्छा मुझे बताएं 30 नौ 24 को क्या जमा करवाई? रिटर्न। रिटर्न क्या बन गई? एज्यूम्ड असेसमेंट ऑर्डर के साल से शुरू करना है या उसके साल के एंड से? तो 30 नौ 24 का एंड, तीस छह पच्चीस, तीस छह पच्चीस से आगे 5 साल, तीस छह, यहां तक क्या हो सकती है? फर्स्ट अमेंडमेंट 122 के 2 के मुताबिक। ये जी तस्वीर खींच लें, ये रिटर्न जमा कराने की तारीख है और ये फर्स्ट अमेंडमेंट की है। 9 मिनट हो गए, 4 रह गए। ओके, क्योंकि मुझे पता है सवाल छेड़ लिया तो टाइम लग जाना है। समझ आ गया? असल में यार तरीका सिर्फ ये देखना होता है रिटर्न कब जमा कराई। जब रिटर्न जमा कराई उसके बाद जंप मारें 30 जून पे, उसके बाद 5 साल अटक जंप मार दें। तो मेरे ख्याल से साल देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, खाली रिटर्न का डेटा देख के हम इस नतीजे पे पहुंच गए। और कौन सा ट्रांजिशनल की रिटर्न सुन लें, सारे बता दें, सारे हर बैठा हुआ बंदा बता दे। 30 नौ 23 के बाद जंप मारें, 30 जून 24, उसके बाद 5 साल जंप मारें, 25, 26, 27, 28, 29, 30 जून 29।
अच्छा वो बताओ, और कौन सा सवाल मैंने भी कहा था नीचे से चलते हुए? 35 का B. Sadiq Ali has received an ex parte assessment order. Ex parte assessment order कुछ भी नहीं होता यार, सिंगल बंदे को फैसला सुनाया है, ये ऐसी प्रैक्टिकल चीज़ें उठा के लिख रहे हैं, इसके बगैर भी आपको बात समझ आ जाएगी। एक एक्स पार्टी हमने क्लास में भी पढ़ा था लेकिन वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में था, तो इसको ज़रा मैं फारिग करके पढ़ता हूँ नया लफ्ज़ है, इंशाल्लाह फिर भी समझ आ जाएगा। Sadiq Ali has received an assessment order, काट लिया गया उसे, शो कॉज नोटिस नहीं, नोटिस ऑफ ऑडिट नहीं, has received an assessment order, इसके साथ डिमांड नोटिस भी आया होगा। Has received an assessment order from income tax department under which he is required to pay 5.2 on account of tax not withheld from certain payments. कुछ पेमेंट्स उसने टैक्स नहीं काटा था, ये उसने जमा कराना है। Whatever the, he does not agree with the contention of income tax department, उसे कमिश्नर के फैसले पे एतराज है, and he would like to file an appeal to commissioner appeal, और कमिश्नर अपील के पास जाना चाह रहा है। State the procedure that he should follow for filing appeal. Procedure for filing appeal. इस मजे की बात सुने, इस सारे को काट दें, नीचे सवाल पढ़ें। State the procedure for filing appeal to commissioner appeal. ऊपर से लिंक नहीं हो रहा डाटा, हर सवाल में ऐसा नहीं होता। हाँ, state the procedure for filing appeal. Commissioner appeal को अपील फाइल करने का तरीका बताएं। प्रोसीजर, प्रोसीजर ढूंढें जरा। 128 नहीं मेरे भाई, 127 होगा यार मेरे ख्याल से, 127। नहीं नहीं, ये प्रोसीजर नहीं है, ये तो वो सिचुएशंस हैं जब आप जा सकते हैं। प्रोसीजर तो यहां से शुरू होता है, इसे मैं रिक्वायरमेंट्स कहूंगा। प्रोसीजर में फॉर्म बनाएं, प्रिस्क्राइब्ड वेरीफाई करें, ग्राउंड्स ऑफ अपील लिखें, फीस जमा करवाएं, ये सारा प्रोसीजर है। 3 नंबर का काफ़ी ज़्यादा है वैसे, 4-5 नंबर का आना चाहिए था।
एक सौ अट्ठाईस में कौन सा
127 में, 128 तो पता नहीं किसी ने गलती से बोल दिया था। 127 का 3 लिखेंगे।
प्रोसीजर है उसमें।
128, हाँ 128 आ जाएं। 128 है procedure in appeal. Commissioner appeal ने क्या प्रोसीजर अब फॉलो करना है, वो क्या प्रोसीजर होगा? दोनों पार्टीज को हियरिंग की डेट दे देगा, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगेगा, नहीं मांगेगा। ये प्रोसीजर वो है जो कमिश्नर अपील ने फॉलो करना है। सवाल क्या पूछ रहे हैं? स्टेट the procedure ही, ही होता है tax payer. State the procedure tax payer should follow for filing appeal in front of commissioner appeal. Commissioner appeal के सामने अपील करने जाना चाह रहे, टैक्स पेयर क्या प्रोसीजर फॉलो करे? अगर सवाल होता ना state the procedure commissioner appeal should follow, तो फिर कौन सा सेक्शन होता? 128। अभी क्या सवाल है?
और यार सादा सी बात पढ़ें, टैक्स पेयर ने आपसे मशवरा मांगे मैं अपील कैसे करूं, आप उसे ये बताएंगे कमिश्नर अपील तेरे साथ क्या करेगा, या उसे ये बताएंगे कि आप क्या करो। अच्छा सवाल आप लोगों ने पूछ लिया है, आप क्या करो कहां लिखा हुआ है 127 के 3 में, और फिर कमिश्नर अपील क्या करे? तो प्रोसीजर इन अपील नहीं पूछ रहा, procedure to be followed by tax payer पूछ रहा है। और कौन सा सवाल था? 32, specify the circumstances under which commissioner has power to issue a notice to person to demand a return of less than 12 months. आपने बताना है कि वो कौन सी सिचुएशंस हैं जिसमें कमिश्नर को ये पावर अवेलेबल है कि वो नोटिस इशू करके 12 महीने से कम की रिटर्न मांग ले। किन सरकमस्टांसेस में वो 12 महीने से कम की रिटर्न मांग ले? तो हमने पढ़ा था 114 के 3 में अगर एक बंदे की डेथ हो गई है या बैंकरप्सी हो गई है तो कमिश्नर अपील उससे बारह, सॉरी कमिश्नर उससे 12 महीने से कम की रिटर्न मांग ले। ऑल्सो, अगला सवाल, also state the power of commissioner if such बंदा fail to furnish the return within specified time. अगर वो बंदा मांगने के बावजूद भी रिटर्न जमा ना कराए तो क्या ताकत है कमिश्नर के पास? कमिश्नर ने कहा है अबे तू 12 महीने से कम की रिटर्न जमा करा, वो कहते हैं मैं नहीं जमा करा रहा। कमिश्नर के पास क्या पावर है? क्या कौन बोले? एक्सेलेंट। यार अजीब लोग हैं, रो रो थक गए हम पूरे जिंदगी। Page 328, if a person fail to furnish return in response to notice under subsection 3, the commissioner may, based on available information, make a best judgment assessment. तो 121 लगा दें अब इसको, बेस्ट जजमेंट कर दें। तो ये ढीठ स्केयर बंदा है, इससे रिटर्न मांगी है, मांगने के बावजूद भी जमा नहीं करवा रहा, तो बेस्ट जजमेंट कर दें इसकी। तो जो बंदा रिटर्न जिससे मांगे हम, मांगने के बावजूद भी जमा ना करवाए। देखें ना सवाल क्या था, also state the power of commissioner if such person still fails to furnish the return within the specified time. अभी भी जमा नहीं करवा रहा तो क्या करें अब? बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर दें।
114 का चार, 114 का चार होता है 12 महीने से वाली रिटर्न उससे मांगे 30 दिन में। तो 114 का चार होता है 12 महीने वाली रिटर्न मांगे, और 114 का तीन होता है 12 महीने से कम वाली रिटर्न मांगे। 114 के चार 12 महीने वाली रिटर्न मांगी जो नॉर्मल रिटर्न होती है वो अगर किसी ने जमा नहीं कराई तो भी 121 लग जाएगा। 114 का तीन कहता है 12 महीने से कम की रिटर्न मांगे, वो जमा नहीं कराई तो 121 कह रहे फिर भी मेरे पास आ जाओ। तो 114 के तीन में अलग रिटर्न मांगी गई है, 114 के चार में अलग रिटर्न मांगी गई है। 114 के तीन में मांगा गया है कि 12 महीने से कम वाली जमा कराओ, नहीं जमा कराओ तो डायरेक्ट 121 में आओ। 114 के चार में कहा गया 12 महीने की रिटर्न जमा कराओ, नहीं जमा करा रहे तो डायरेक्ट 121 में आओ। तो 114 का तीन और चार कोई स्टेप वाइज नहीं है। 114 के तीन के बाद 121 में आएंगे और 114 के चार के बाद डायरेक्ट 121 में आएंगे। और कौन सा सवाल आपको कहा था? Twenty, twenty four, twenty four. Under the provision income tax ordinance determine the date by which appeal can be filed with commissioner appeal. वो डेट बताएं जब तक अपील की जा सकती है कमिश्नर अपील के सामने। Where assessment was made या dispatched was made on 31 दिसंबर, काट लिया गया है, असेसमेंट वाज मेड ऑन 31 दिसंबर, demand notice was served on यकम जनवरी। तो ये तो मेरे ख्याल से वो पढ़ा था ना अभी कल परसों ही पढ़ा था, 127 के कौन सा है, तीन है या चार है? तीन है मेरे ख्याल से। 30 days from the date of service of demand notice. तो डिमांड नोटिस किस दिन सर्व हुआ है? यकम जनवरी को। डिमांड नोटिस अकेला आता है या सॉरी असेसमेंट ऑर्डर अकेला आता है या साथ डिमांड नोटिस भी आता है? तो दोनों इकट्ठे आए होंगे तो डिमांड नोटिस के दिन को काउंट नहीं करना, उससे आगे कितने दिन? 30 दिन। 127 का 6 है, टाइम लिमिट जहां लिखी हुई है। 127 का 3 का ई है जी। Provisions of income tax ordinance 2001 की रोशनी में वो डेट बताएं by which appeal can be filed with commissioner appeal. मैं कमिश्नर अपील के पास जा सकूं अगर मुझे डिमांड नोटिस आ गया है यकम जनवरी को। तो अगर मुझे डिमांड नोटिस आ गया है तो मैं कितने दिनों में कमिश्नर अपील के पास जा सकता हूं? If appeal relates to assessment और पेनल्टी, अगर असेसमेंट या पेनल्टी वाला सिनेरियो है जैसा कि है हमारे सवाल में, I will lodge appeal with commissioner appeal within 30 days of, however if a good cause is shown तो 30 डेज के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन यहां 30 डेज वाली बात काफी थी। ठीक है, ओवर, अल्लाह हाफिज, बंद करो।